पूरा मामला चलिए आपको बताते हैं वैब शोशल मीडिया इंफुरेंसर अदनान की बहन ने भाई पर मार पीट करने के लिए पुलिस में F.I.R. दर्ज करवा दी है इसी के साथ अदनान पर ये भी अजाम लगा है कि उन्होंने अपनी बहन को फिजिकली अब्यूस भी किया था हाला कि अभी तक हादा पाई और अब्यूस करने के कारण सामने नहीं आए है शोशल मीडिया पर तेजी से वीडियो वारिल हो रही है जिसमें अदनान की बहन मुंबई के गोड़े गाउ प्लेस्टेशन के बाहर खड़ी दिखाई दे रही है इस F.I.R. में अदनान की बहने उन पर कई सीरियस ऐलिगेशन्स भी लगाए है बहन का अरोप है कि अदनान ने उनके साथ मारपीट की है बदसलू की की है ट्वीटर पर घटना से जुड़ा एक क्लिप भी काफी ज़ादा वारिल हो रहा है वीडियो में अदनान शेक की बहन गोड़े गाउं के प्लेस्टेशन के बाहर खड़ी है इस वीडियो में उनकी बहन कहती नजर आ रही कि मैंने अपने भाई की खिलाफ शिकायत दर्ज कराने बांगो नगर पुलिस्टेशन आई थी उन्होंने मेरे साथ मारपीट की सबके सामने बदसलू की भी की काफी जादा रिक्वेस्ट करने के बाद आखिरकार आज मेरिया फायर ले ली गई है मेरिया रिपोर्ट की माने तो अदनान की बहन किसी फुरकान शेक नाम के कारकरता के पास मदद मांगने भी पहुची थी पहले तो भाई उस सक्स ने तो अधनान की बहन से इस मामले को घर में सुलजाने के सला दी लेकिन जब उन्हें इस केस की सीरिसनेस का अहसास हुआ तो अधनान की बहन के साथ पुलिस टेशन गए और खुद सिकायत भी दर्ज करवाई आपको बता दे अधनान शेक अपनी शादी की चलते काफी जादा लाइम नाइट में थे अधनान ने शादी काफी धूम धाम से की पूरी शादी के दुरान पत्ती ने माक्स लगाया हुआ था जिसके चलते वीडियो और फोटोस ने लोगों का काफी ध्यान भी खीचा वहीं इस आफायर के बाद आप पुलिस क्या एक्शन लेती है तो आने वाला वक्त ही बताएगा अधनान के उपर हुए आफायर पर आप क्या कुछ कहना चाहेंगे हमें कमेंट करके बताइए अगर आपने अभी तक फिल्मे बीट को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लि और ऐसी ही बॉलीवुड और टीवी से जोड़ी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए आप देखते रहें फिल्मे बीट कर दो कर दो हमें जो एंब को सब्सक्राइब बीट रहें ।